दोस्तों, चाहे आपके पास एक credit card हो, चाहे आपके पास अनेक credit card हो, अगर आपने मौका दिया तो आपको धोखा ज़रूर मिलेगा। मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, आप अच्छे से समझ जाएँगे। अगर आपके पास कोई भी credit card है या आप credit card लेने वाले हो या credit card लेना चाहते हो, तो उससे पहले credit card के कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन, बेसिक जानकारी आपके पास होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। अगर ये जानकारी नहीं होगी, सबसे बड़ी प्रॉब्लम आपके साथ क्या आने वाली, पहले मैं आपको समझाना चाहूंगा। सबसे पहली प्रॉब्लम ये आने वाली है कि आपका सिबिल सबसे पहले खराब होने वाला है। दूसरी प्रॉब्लम ये आने वाली है, जितनी मुर्गी नहीं उतने का मसाला वाला काम हो जाएगा। जैसे कि आपने यहाँ पे खर्चा किया होगा दस हजार रुपए और आपको भरना पड़ जाए शायद पंद्रह से बीस हजार रुपए, ऐसी प्रॉब्लम हो सकती है। इसके अलावा भी कई सारी प्रॉब्लमें आ सकती हैं। हम बात क्या करने वाले हैं, आप उसको अच्छे समझिएगा। हम यहाँ पर पांच पॉइंट में बात करने वाले हैं। अगर आप उन सभी चीजों को ध्यान से समझते हैं और ध्यान रखते हैं तो फ्यूचर में आप credit card से कभी धोखा नहीं खाएंगे। दोस्तों, ये पांच पॉइंट नहीं बल्कि ये पांच ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि आपके पूरे credit card को मैनेज करते हैं, पूरे पूरे credit card के एक यूटिलाइजेशन को मेंटेन करने का काम करते हैं। जिसमें कि अगर मैं आपसे पूछना चाहूँ कि बिल डेट क्या होता है, ड्यू डेट क्या होता है, Unbilled Amount क्या होता है, टोटल ड्यू अमाउंट क्या होता है, Minimum due amount क्या होता है, अगर आपको ये सारी चीजें पता तो आप वीडियो को बिल्कुल छोड़ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर किसी एक चीज में जरा से भी कंफ्यूजन है ना तो आप इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा, नहीं तो वही कंफ्यूजन ही कहीं आपको बहुत बड़ा बवाल बना दे। इसके साथ साथ दोस्तों, हम इसी वीडियो में ये भी जानेंगे कि हमें credit card पर क्या पचास दिन का वास्तव में टाइम दिया जाता है कि ये सारी बातें झूठ होती हैं। तो यहाँ पे हम चलते हैं एक एक करके सारे पॉइंटों को समझते हैं कि कौन सी चीजें क्या हैं और उनका यूज कब होता है और ये चीजें कब कब आपको जरूरी हो जाती हैं मेंटेन करने के लिए। सबसे पहला पॉइंट कि बिल डेट क्या होता है। बिल डेट को हम statement date भी कहते हैं। हर credit card का बिल एक फिक्स डेट को जनरेट होता है, उसे ही हम बिल डेट कहते हैं। अगर इसे हम एग्जांपल के साथ समझना चाहें, जैसे कि मेरे पास यहाँ पर एसबीआई बैंक का credit card है, इसका बिल हर महीने की पंद्रह तारीख को जनरेट होता है। तो जो ये पंद्रह तारीख हो गई, यही पंद्रह तारीख हमारे यहाँ पे बिल डेट कहलाएगी। पॉइंट नंबर दो, ड्यू डेट क्या होता है। ड्यू डेट का मतलब हो गया कि पैसे देने की तारीख। जो भी आप पूरे महीने में खर्चा करते हो अपने credit card से, जब उसका बिल जनरेट होता है तो बिल जनरेट होने के बाद आपको बीस दिन का टाइम मिलता है पेमेंट करने के लिए। जो भी बीसवां दिन होता है उसी तारीख को हम यहाँ पे ड्यू डेट कहते हैं। मैं आपको यहाँ पे एग्जांपल साथ समझाना चाहूंगा ताकि आपको समझने में काफी ज्यादा आसानी हो जाए और ताकि आप वीडियो को एक लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर देंगे। जैसा दोस्तों कभी जनवरी दो हज़ार तेईस चल रहा है, अगर हम यहाँ पर देखते हैं कि पंद्रह जनवरी दो हज़ार तेईस को मेरा बिल जनरेट हो चुका है और मुझे बीस दिन का टाइम दिया गया है अपने पेमेंट को करने के लिए, तो पंद्रह तारीख हो गई चुकी है। अगर इसमें हम बीस दिन को और इंक्लूड करते हैं तो आप देखेंगे अगर इकतीस का महीना होता है तो फरवरी में जाकर के चार तारीख को मुझे अपना बिल पे करना पड़ेगा, यानी कि जो जो चार तारीख आएगी उसी दिन मेरे को अपना ड्यू डेट कंप्लीट करना ही करना पड़ेगा। और यहाँ पर एक बात सबसे जरूरी बात आपको बताना चाहूंगा, जो काफी लोगों को ये डाउट रहता है कि यार पचास दिन हमें पीरियड टाइम कैसे दिया जाता है। एग्जाम्पल फिर से आपको समझाना चाहूंगा। मान लेते हैं कि अगर एक तारीख से लेकर आपने तीस तारीख तक कोई भी अमाउंट यूज किया हुआ है, यानी कि जो आप एक तारीख को यूज कर रहे हो अमाउंट को और तीस तारीख तक आपने यूज किया, तीस तारीख को जब बिल बनेगा उसके फिर बीस दिन के बाद आप पेमेंट करोगे। तो अगर जो आप एक तारीख को खर्चा किए हो उस खर्चे को आप देखते हो तो आपको पचास दिन का पूरा पूरा टाइम मिल जाता है। और जो खर्चा करने का सही टाइम पीरियड टाइम भी यही होता है कि जब आपका statement जनरेट हो जाए उसके आप दो दिन चार दिन बाद जो खर्चा करते हो आपको उसमें काफी ज्यादा लंबा समय मिल जाता है अपना पेमेंट ड्यू करने के लिए। अब नेक्स्ट पॉइंट हम ये जानने वाले हैं कि Minimum due amount क्या होता है। Minimum due amount का मतलब होता है कम से कम देने वाला पैसा। Minimum due amount आपके टोटल ड्यू अमाउंट का ही एक हिस्सा होता है। इसका कैलकुलेशन टोटल ड्यू अमाउंट का करीब पांच परसेंट का होता है। अगर किसी महीने में आपके पास पैसे की प्रॉब्लम हो जाए तो आप Minimum due amount भी पे कर सकते हैं, जिससे आपको एक महीने का टाइम मिल जाएगा अपने पेमेंट को क्लियर करने के लिए कुछ इंटरेस्ट के साथ और आप लेट फ़ीस चार्जेस से बच जाएँगे और यहाँ पर आपको credit card भी बंद नहीं किया जाएगा। तो आपको थोड़ा सा फ़ायदा मिलता है, लेकिन ध्यान रखिएगा यहाँ पर आपके ऊपर इंटरेस्ट लगेगा। तो ओवरऑल कहने मतलब मेरा यही है कि हमेशा आप अपना टोटल ड्यू अमाउंट ही पे करो, Minimum due amount किसी ऐसी सिचुएशन में हो जाए तब आप करो, नहीं तो ऐसा बिल्कुल भी मत करना। आपको लिए हमेशा मैं यही सजेस्ट करूंगा। अब दोस्तों हम यहाँ पे बात कर लेते हैं कि टोटल ड्यू अमाउंट क्या होता है। सुनने में पता चल रहा होगा कि आपको अपना पूरा पैसा पे करने को ही टोटल ड्यू अमाउंट कहते हैं। अपने credit card से आप जो भी खर्चा करते हैं billing cycle के दौरान और आपका जब बिल जनरेट होता है और जो बिल जनरेट होने के बाद जो टोटल ड्यू अमाउंट होता है उसी को जब आप पे करेंगे उसी को टोटल ड्यू अमाउंट कहते हैं। हम इसे एग्जाम्पल के साथ समझना चाहेंगे। एग्जाम्पल के लिए पंद्रह जनवरी दो हज़ार तेईस को मेरा बिल जनरेट हुआ है और पंद्रह जनवरी दो हज़ार तेईस से लेकर के सोलह फरवरी 2023 तक का जो भी billing cycle के दौरान मैंने खर्चा किया हुआ उसका पूरा का पूरा पेमेंट मुझे टोटल ड्यू अमाउंट पे करना होता है। अब चलिए लास्ट और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट पे बात करते हैं कि Unbilled Amount क्या होता है। Unbilled Amount का मतलब यह होता है कि बिल या स्टेटमेंट में ऐड होकर ना आने वाला अमाउंट। अगर आप बिल जनरेट होने के बाद अपने credit card से ट्रांजेक्शन करते हैं और अगला बिल जनरेट अब तक नहीं हुआ है तो इस बीच में जो भी ट्रांजेक्शन होगा उसे Unbilled Amount में गिना जाएगा। इसे भी हम एग्जाम्पल के साथ समझना चाहेंगे। मान लो कि आपका बिल जनरेट हुआ है पंद्रह तारीख को और जो अगला बिल जनरेट होगा वो भी अगले महीने के पंद्रह तारीख होगा। तो इसके बीच में मान लीजिए हमने सत्रह, अठारह, बीस तारीख, यानी इसके बीच में हमने जो भी ट्रांजेक्शन किया है, मान लीजिए अगर हमने पंद्रह हजार रुपये कोई ट्रांजेक्शन किया है वो हमारा Unbilled Amount में ही वो ट्रांजेक्शन काउंट किया जाएगा। सो दोस्तों मैंने आपको इस वीडियो में बिल्कुल क्लियरली सारे क्वेश्चन के आंसर दिए और आपको एक बात और भी क्लियर कर दिया है कि भाई आप इसमें जो credit card में लोग कहते हैं यार हमें अड़तालीस पचास दिन का टाइम दिया जाता नहीं दिया जाता, वो चीज़ें मैंने यहाँ पे कैलकुलेशन के माध्यम से आपको समझा दिया है कि भाई बिल जब जनरेट हो जाएगा उसके जस्ट बाद आप जो भी शॉपिंग करते हैं तो तीस दिन के बाद आपका स्टेटमेंट बनेगा, उसके फिर बीस दिन बाद आपको पेमेंट करना होता है। इस तरीके से आप काउंट कर देंगे, आपको पचास दिन का टाइम दिया जाता है। फाइनली काफी मेहनत के साथ ये वीडियो बनाई गई है। अगर इस वीडियो से आपको कुछ नया जानने सीखने को मिला प्लीज वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अभी भी आपका कोई डाउट है प्लीज कमेंट कर जरूर बताइएगा और इस वीडियो के लिए तो एक लाइक बनता ही बनता है। चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।